आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बिहार बोर्ड क्लास 12th के हिन्दी दिगंत बुक के बारे में, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में देखेंगे। साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और उसमें से हमें पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करना होता है, पचास मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमें मिल जाता है। तो इसमें इस वीडियो में हम तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे और अगले वीडियो में भी तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। इस प्रकार साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा। तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मॉडल पेपर से लिया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको इसे याद करना अवश्य चाहिए। चलिए देखते हैं पहला नंबर पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कौन सा है। ये सभी बुक सभी चैप्टर से लिया गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो देखिए पहला नंबर पे क्या है, बातचीत जगदीश चंद्र माथुर, बालकृष्ण भट्ट, रामचंद्र शुक्ल या फिर शमशेर बहादुर सिंह। तो सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, बातचीत के लेखक बालकृष्ण भट्ट। अगला देखते हैं उस उषा शीर्षक, जो उषा शीर्षक है, उषा शीर्षक की कविता, कविता के रचयिता कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान, ज्ञानेंद्र पति, जयशंकर प्रसाद या फिर शमशेर बहादुर सिंह। तो आपको पता है सही आंसर है शमशेर बहादुर सिंह, डी नंबर शमशेर बहादुर सिंह उषा, उषा कविता के रचयिता हैं। अगला देखते हैं तीन नंबर, चलिए तीन नंबर देखते हैं। देखिए जगदीश चंद्र माथुर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामधारी सिंह दिनकर। तो तीसरा का सही आंसर है डी नंबर, क्या? डी नंबर, रामधारी सिंह दिनकर। इसका सही आंसर है रामधारी सिंह दिनकर, डी, अर्धनारीश्वर के रचयिता। चलिए अर्धनारीश्वर के रचयिता हो गया डी नंबर। चलिए अगला देखते हैं, आ, प्रेम के प्रेम के पीर के कवि कौन सा है? ये जायसी हैं, नाभादास हैं, जयशंकर प्रसाद है या फिर सुभद्रा कुमारी चौहान है। तो प्रेम के पीर के जो कवि हैं, कवि हैं वो है जायसी, चौथा का ए नंबर, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, पांचवा देखिए, रोज कहानी शीर्षक के लेखक कौन है? अज्ञेय हैं, मल्लिक हैं, रामधारी सिंह दिनकर है या नामवर सिंह है। तो रोज कहानी के लेखक हैं पांचवा का ए नंबर, अज्ञेय। चलिए अगला देखते हैं छठा नंबर, इनमें से कौन सी रचना प्रसाद जी की नहीं है? इनमें से कौन सी रचना प्रसाद जी की नहीं है? चलिए देखते हैं, इनमें से कौन सी रचना जो है प्रसाद जी की नहीं है? देवदासी, कामायनी, झरना या आंसू। तो सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, झरना। तो छठा का सी नंबर है जो कि जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है। चलिए अगला देखते हैं, चलिए अगला देखते हैं, चलिए, पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी का क्या नाम है? तिरिछ है, जूठन है, उसने कहा था, या इनमें से कोई नहीं। तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कथा है, उसने कहा, तो सातवां क्या हो जाएगा? सी नंबर, सातवां का सी नंबर, उसने कहा था। तो उसने कहा था चंद्रधर शर्मा की कहानी है, गुलेरी की कहानी है। चलिए, उसने कहा था। चलिए अगला देखते हैं। देखिए, श्री कृष्ण ने किस पर आक्रमण किया था? रावण पर, कंस पर, सहस्त्रबाहु पर, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर तो सबको पता होगा, कंस पर किया था। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रचनाकार बिहार का है? इसमें से कौन सा रचनाकार जो है वो बिहार का है? इसमें से जो है वो बिहार का है। देखिए, शमशेर बहादुर सिंह, रामधारी सिंह दिनकर, मोहन राकेश या जगदीश चंद्र माथुर। तो नौमा का सही आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें आप देखिए, तो यहाँ पे सही आंसर बी नंबर है, रामधारी सिंह दिनकर बिहार के रचनाकार हैं। तो चलिए अगला देखते हैं, नौमा हो गया, दसवां देखते हैं। देखिए, तुलसीदास अपना थे कविताएं करके, कथावाचन से, राम कथा गाकर, या फिर राम श्री श्री राम का नाम लेकर। तो सही आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? तो सही आंसर है तुलसीदास के लिए डी नंबर, राम श्री राम का नाम लेकर। ठीक है, अगला नंबर देखते हैं। देखिए, शिक्षा जो है, शिक्षा शिक्षा निबंध के निबंधकार कौन है? जय कृष्णमूर्ति, उदय प्रकाश, मलयज या मोहन राकेश। तो इसमें से सही आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षा निबंध के निबंधकार कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा आपको ए नंबर, ग्यारह का ए, जय कृष्णमूर्ति शिक्षा के लेखक हैं। चलिए अगला नंबर देखते हैं कौन सा है। चलिए, गांव का घर कविता के कवि कवितकार कौन है या कवित कौन है? ज्ञानेंद्रपति, जयशंकर प्रसाद, रघुवीर सहाय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा गांव का घर का है ज्ञानेंद्रपति गांव के घर के लेखक हैं। चलिए अगला नंबर देखते हैं। चलिए अगला नंबर देखते हैं। चलिए, रामधारी सिंह दिनकर मतलब कि ओ सॉरी ओ सदानीरा शीर्षक में किस किस महापुरुष की चर्चा है? बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी, सदन मोहन मालवीय या फिर चंद्रशेखर आजाद। तो ओ सदानीरा में किसकी वर्ण, किसका वर्णन किया गया है? तो तेरह का सही आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी का वर्णन इस कविता में, इस कहानी में किया गया है। चलिए अगला नंबर देखते हैं।
देखिए, किस कवि के पूज्य थे? सूरदास के, तुलसीदास के, नाभादास के या कबीर दास के? तो सही आंसर इसमें से क्या हो जाएगा? चौदह नंबर का ए नंबर, सूरदास के वे पूज्य कवि, पूज्य भगवान थे। चलिए अगला देखते हैं। जूठन, जो जूठन है, जूठन शीर्षक की विद्या क्या, मतलब विधा क्या है? जूठन किस किस विधा की कहानी है, किस विधा की रचना है, किस विधा की रचना है? कहानी है, शब्द चित्र है, आत्मकथा है या इनमें से कोई नहीं। तो पंद्रह का सही सही आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, जूठन की विधा है कहानी। चलिए अगला देखते हैं, सोलवा नंबर देखते हैं। देखिए, जयशंकर प्रसाद की श्रेष्ठ कृति क्या है? कामायनी, लहर, आंसू या चित्रधा चित्राधार। तो जयशंकर प्रसाद की जो श्रेष्ठ कृति क्या हो जाएगा इसमें से? तो कामायनी सही आंसर है। ठीक है, अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी रचना अज्ञेय का उपन्यास नहीं है? कौन सी रचना अज्ञेय का उपन्यास नहीं है? अपने अपने अजनबी, नदी के द्वीप, शेखर एक जीवन या त्रिवेणी। तो इसमें से सही आंसर क्या हो जाएगा जो कि अज्ञेय का उपन्यास नहीं है? तो सतरामा का सही आंसर हो जाएगा त्रिवेणी, डी नंबर हो जाएगा कि अज्ञेय का उपन्यास नहीं है। चलिए अगला देखते हैं। देखते हैं मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था? रामगढ़ में, भोपाल में, श्योपुर में या फिर वाराणसी में? तो सही आंसर अठारहवां का क्या हो जाएगा? श्योपुर में। कहाँ हुआ था मुक्तिबोध का जन्म? श्योपुर में। चलिए अगला देखते हैं। मालती किस शीर्षक की पात्रा है? मालती किस शीर्षक की पात्रा है? रोज की है, जूठन की है, ओ सदानीरा की या तिरिच की? तो 19 का सही आंसर हो जाएगा ए नंबर, रोज की। मालती किस शीर्षक की पात्रा है? चलिए अगला नंबर देखते हैं। देखिए, सुभद्रा कुमारी चौहान की मृत्यु का क्या कारण था? महामारी कारण था, कार दुर्घटना, फांसी या फिर गोली मारना। तो सुभद्रा कुमारी की मृत्यु हुई थी कार दुर्घटना में। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव वीवीआई क्वेश्चन है। सुभद्रा कुमारी चौहान की मृत्यु हुई थी कार दुर्घटना में। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। ये है रजनीश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? रज जोड़ नीस, रजनी जोड़ इस, रजनी जोड़ इस या फिर राज जोड़ इस। तो सही आंसर 21 का क्या हो जाएगा? सोचिए आप जल्दी से। इसका हो जाएगा रजनी जोड़ इस, तो इसका हो जाएगा बी नंबर। बी नंबर कौन सा? बी नंबर हो जाएगा रजनी जोड़ इस। चलिए अगला देखते हैं।
चलिए अगला देखते हैं, रजनी जोड़ीस हो गया। बाईस नंबर देखते हैं, देखिए पावन का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? पा जो पौ जोड़ अन, पौ जोड़ अन, या फिर पौ जोड़ अन, या फिर कोई नहीं। तो पावन का सही आंसर क्या हो जाएगा सोचिए आप, इसमें से बाईसवां का क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा इसका, सी नंबर, पौ जोड़ अन, ठीक है, पौ जोड़ अन। चलिए अगला देखते हैं, आर का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? सत जोड़ कार, सत जोड़ कार, सम जोड़ कार या सौ जोड़ आकार। तो सही आंसर तेईसवां का क्या हो जाएगा आप सोचिए, बी नंबर, सत जोड़ कार। चलिए अगला देखते हैं, देखिए अगला क्या है, धीरे धीरे याद करते जाइए सबको, ठीक है। विद्यालय का संधि विच्छेद क्या है? विद्या जोड़ आलय, विद्या जोड़ लय, विद्या जोड़ अलय, इनमें से कोई नहीं। आपको इसमें से कौन सा आंसर सही लग रहा है बताइए। चौबीस का क्या हो जाएगा? विद्या जोड़ आलय, तो हल्का था, ठीक है, उतना भारी नहीं था ये। चलिए देखते हैं अगला, दिनेश का जो है, दिनेश, दिनेश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा इसमें से बताइए आप लोग। पच्चीस का देखिए क्या हो जाएगा, दिन जोड़ इस, दिन जोड़ इस, दिन जोड़ नेस, या फिर दिन जोड़ इस। सही आंसर पच्चीस का क्या हो जाएगा देखिए, इसका हो जाएगा दिन जोड़ इस, क्या हो जाएगा दिनेश का दिन जोड़ इस, ठीक है, तो दिनेश का दिन जोड़ इस, पच्चीस का। अगला देखते हैं छब्बीस नंबर, आगमन में कौन सा उपसर्ग है? तो ये हल्का है, कोई भी बना लेगा। आगमन का कौन सा उपसर्ग है इसमें देखिए पहला आ आ रहा है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा सही आंसर? देखिए आगमन बी नंबर सही आंसर है। तो आगमन में कौन सा उपसर्ग है? बी नंबर। चलिए सही आंसर है आगमन में बी नंबर। अगला देखते हैं, छब्बीस का हो गया। अब चलिए पूर्णिमा का देखते हैं, पूर्णिमा अगला sorry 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 बाईस नंबर था, देखते हैं। चलिए सत्ताईस नंबर, हाँ चलिए पूर्णिमा में कौन सा प्रत्यय है? ईमा है, ईमा है, एमा है, या फिर कोई नहीं है। देखिए यहाँ पे उच्चारण सही है, प्रोनाउंसिएशन सही है, लेकिन यहाँ पे अर्थ कुछ अलग दिखा रहा है हमें। तो पूर्णिमा में क्या हो जाएगा? लास्ट में क्या लगा है? ईमा लगा है, तो सही आंसर ए नंबर होना चाहिए, ठीक है। तो पूर्णिमा का सही आंसर हो गया आपको ईमा। चलिए प्रत्यय बोल रहा है जो कि लास्ट में लगता है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला देखते हैं, जलज, जलज कौन सा समास है? इसमें समास पूछा जा रहा है, जलज कौन सा समास है? तत्पुरुष है, अव्यय भाव है, कर्मधारय है, या फिर द्वंद्व है। देखिए जलज, जल, जलज कौन सा समास है ये पूछा जा रहा है इसमें। अट्ठाईस का क्या हो जाएगा इसमें? तत्पुरुष, जो चीज जल में जन्म, जलज, जलज, ठीक है, जलज में समास है तत्पुरुष। अगला देखते हैं, देखिए उनतीसवां देखते हैं, देखिए देवालय कौन सा समास है? देवालय, देवालय कौन सा समास, ठीक है, देवजोर आलय, देवालय कौन सा समास है? कर्मधारय है, अव्ययभाव है, तत्पुरुष है और कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तत्पुरुष, मतलब जिसमें का लग जाता है वो तत्पुरुष, देवकालय, देवालय। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? देवालय का तत्पुरुष। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए लंबोदर, लंबोदर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्वंद्व। तो लंबो जिसका उधर लंबा हो, जो विशेषता बता रहा है यहाँ पर, तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसे? बहुव्रीहि। जब कर्मधारय और बहुव्रीहि साथ में हो तो हम बहुव्रीहि को प्रधानता देते हैं। तो लंबोदर का सही आंसर क्या हो जाएगा? तीसवां का क्या हो जाएगा? ए नंबर, ए नंबर। तो चलिए देख लिए 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। अगले वीडियो में और 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। एग्जाम की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। 30 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप, को आप समझिए, याद कर लीजिए। ठीक है, ओके बाय।